साथियों, अब हम अलग अलग सेक्टर की चर्चा करेंगे। युवाओं के सवालों से हम चर्चा शुरू करते हैं, जिसमें मेरा पहला सवाल है, नरेंद्र मोदी ने युवाओं के विकास के लिए, उनके जीवन स्तर को बढ़ाने के लिए क्या क्या नीतिगत परिवर्तन किए क्या क्या नीतियाँ लेके आए? यदि आपको इसकी जानकारी है तो आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें। नौजवानों का सबसे बड़ा सवाल बेरोजगारी है। बेरोजगारी को खत्म करने के लिए युवाओं को रोज़गार मिले, स्थायी रोज़गार मिले अच्छा वेतन मिले, ये जो पूरा सेक्टर है ताकि उसका अच्छे से जीवन चल सके, इस सेक्टर पर युवाओं के लिए नरेंद्र मोदी की सरकार ने क्या क्या नीतियाँ बनाई, यदि कुछ जानकारी है तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें। युवाओं का सबसे बड़ा जो दूसरा सवाल है वो शिक्षा है। हर बच्चे को शिक्षा मिले, तो इसके लिए नरेंद्र मोदी की सरकार ने क्या क्या कदम उठाए? क्या शिक्षा को सस्ता किया? क्या शिक्षा को इस तरीके से किया कि हर गरीब का बच्चा शिक्षित हो सके, हर गरीब का बच्चा, हर आम आदमी का बच्चा डॉक्टर, इंजीनियर बन सके? क्या इस तरीके की व्यवस्था शिक्षा के माध्यम से नरेंद्र मोदी सरकार ने करी है पिछले दस सालों में? यदि कुछ किया है तो उस, उसको भी आप कमेंट्स बॉक्स में लिखें। बहुत बड़ा युवा जो खेती कर रहा है, खेती के जो सवाल हैं, खासतौर से एमएसपी का जो सवाल है, एमएसपी के बिना खेती बचेगी नहीं। तो इस एमएसपी के लिए, खेती को बचाने के लिए क्या-क्या कदम उठाए नरेंद्र मोदी की सरकार ने, क्या-क्या नीतिगत परिवर्तन किए, यदि आपको कुछ जानकारी है तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखें। जो स्किल इंडिया प्रोग्राम आया, स्किल इंडिया प्रोग्राम से कितने युवाओं को फायदा हुआ? स्किल इंडिया प्रोग्राम क्या नौजवानों की जिंदगी को बेहतर करने के लिए था या फिर पूंजीपतियों के फायदे के लिए स्किल इंडिया प्रोग्राम लाया गया था? आप क्या समझते हैं, इसका नीतिगत समझ क्या है आपकी? मोदी साहब ने क्या किया इस सेक्टर में? यदि आपको कुछ समझ आ रहा है तो इसकी भी जानकारी आप कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखें। जो श्रम कानूनों में परिवर्तन करके जो जिस तरीके से स्थायी नौकरी को खत्म किया गया, तरीके से युवा की जो नौकरी की सुरक्षा थी उसको खत्म किया गया, तो ये लगाओ भगाओ लाया गया, ये जो सारा नीति में आप क्या समझते हैं नरेंद्र मोदी सरकार ने इसमें क्या-क्या नीतिगत परिवर्तन किए? यदि आपको सेक्टर की कोई जानकारी है तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखें। ये कुछ सवाल हैं जो हमने उठाए युवाओं से जुड़े हुए। बहुत सारे हमारे साथी हैं जो कहते हैं मोदी साहब ने बहुत सारे काम किए युवाओं के लिए, क्या क्या काम किए मोदी साहब ने युवाओं के लिए, उनको कमेंट्स बॉक्स में लिखें। पाँच काम बता दीजिए युवाओं, जिनसे युवाओं का जीवन स्तर उठा हो, उसकी नौकरी की सुरक्षा हुई हो, उसका वेतन बढ़ा हो, उसका जीवन स्तर अच्छा हुआ हो, ऐसा कोई फैसला किया है तो आप बताइए, क्योंकि यही असल सवाल है। जीवन से जुड़े सवाल ही जिंदगी के प्रमुख सवाल हैं। धर्म के सवाल, मंदिर मस्जिद के सवाल से कोई जीवन नहीं बदलने वाला। राम मंदिर बन गया, राम मंदिर बनने के बाद से कोई बेरोजगारी खत्म नहीं हो जाएगी, कोई वेतन नहीं बढ़ जाएगा, स्थायी नौकरियाँ पैदा नहीं हो जाएँगी, एमएसपी पे फसल नहीं बिकने लगेगी। धार्मिक आस्था का सवाल एक अलग विषय है, वो गैर आर्थिक सवाल है। उससे मनुष्य की जिंदगी में, युवाओं की जिंदगी में कोई आर्थिक परिवर्तन नहीं होने वाला। जब तक आर्थिक परिवर्तन नहीं होता है तब तक जीवन स्तर में कोई परिवर्तन नहीं होता है। इसलिए युवाओं से मेरी अपील है कि इस बारे में अपने विचार व्यक्त करें, डिस्कस करें, अपनी राय को रखें, अपनी बात को रखें। तो मुझे उम्मीद है कि आप मेरे साथ कनेक्ट होंगे और इस बहस में शामिल होंगे। जो असल तथ्य मैं वो आपके सामने रखता हूं। बेरोजगारी का जो मुख्य सवाल था, जिसके बारे में 2014 में नरेंद्र मोदी जी ने कहा था दो करोड़ रोजगार पैदा करेंगे, युवाओं को दो करोड़ रोजगार पैदा करेंगे। दो करोड़ रोजगार पैदा नहीं हुए हैं। जो रोजगार थे उन्हीं को नष्ट किया गया। ये इन्होंने झूठ बोला था युवाओं से। झूठ बोलने में बहुत मास्टर हैं, झूठ बोल के घुमाने में भी बहुत मास्टर हैं, मुद्दे को घुमाने में भी बहुत मास्टर हैं, मुद्दे को भटकाने में भी बहुत मास्टर हैं। युवा भूल गया कि इन्होंने दो करोड़ का रोजगार का वादा किया था। बाद में कहने लगे कि पकौड़ा लगाना भी, पकौड़ा तलना भी एक रोजगार है। पकौड़ा तलना रोजगार नहीं है। युवाओं ने पकौड़े तलने को रोजगार नहीं मानते। रोजगार नौकरी चाहिए, नौकरी, स्थायी नौकरी, सरकारी नौकरी, प्राइवेट कारखानों में नौकरी, इसको रोजगार कहते हैं। तो जहाँ श्रम कर सकें, श्रम के बदले में वेतन मिले, वो इतना वेतन मिले ताकि वो अपना जिंदगी सुकून से चला सके, रोजाना काम मिले ताकि उसको महीने भर का पूरा वेतन मिले। ये मांग है युवाओं की कि हमको स्थायी नौकरी चाहिए और पूरा महीने भर काम चाहिए, पूरा वेतन चाहिए, और वेतन भी इतना चाहिए ताकि उसका परिवार उसका अच्छी तरीके से गुजारा हो सके, जो कम से कम आज की तारीख में छब्बीस हजार से तीस हजार, पैंतीस हजार तक होना चाहिए। तो क्या ये नरेंद्र मोदी की सरकार ने किया? नहीं किया। और अस्थायी नौकरी करके बेरोजगारी क्यों बढ़ाई? बेरोजगारी सरकार ने बढ़ाई। इनका सबका मकसद था पूंजीपतियों को सस्ता श्रम देना, सस्ते कर्मचारी उपलब्ध कराना।
बेरोजगारी खत्म करना नरेंद्र मोदी का कभी टारगेट नहीं था, झूठ बोल रहा था वो। आज भी बेरोजगारी पे कुछ कहे तो ये मान के चलो कि झूठ है वो। बेरोजगारी को नरेंद्र मोदी की सरकार ने जानबूझ के पैदा किया। क्यों पैदा किया? ताकि श्रम सस्ता हो जाए। श्रम सस्ता किसके लिए? पूंजीपतियों के लिए। उससे क्या होगा? पूंजीपतियों के खजाने भरेंगे। सस्ता श्रम से पूंजीपति का मुनाफा बढ़ेगा। मुनाफा बढ़ेगा तो उसका एक हिस्सा वो चंदे के रूप में भारतीय जनता पार्टी को देंगे। इसलिए आप देखेंगे पिछले दस साल में पूंजीपतियों का बेतहाशा मुनाफा बढ़ा, बहुत बड़ा चंदा भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को मिला, बेतहाशा पैसा मिला और बेतहाशा मुनाफा पूंजीपतियों का बढ़ा। इसके पीछे का खेल है बेरोजगारी, सस्ता मैन पावर, कम से कम पैसे में काम करने को मजबूर करना। इसीलिए नरेंद्र मोदी ने 2014 में पहले ही भाषण में अप्रेंटिस एक्ट में संशोधन कर किया। उन्होंने लाल किले से भाषण चवालीस श्रम कानून को खत्म करके चार संहिता बनाएँगे, लाल फीता शाही को खत्म करेंगे, ट्रेनिंग, अप्रेंटिस, ये सारे एक्ट को संशोधन किया, एक मैन पावर के रूप में इस्तेमाल किया। थर्ड पार्टी, आउटसोर्स कर्मचारी 2018 में फिक्स टर्म लेके आ गए। तो लगाओ भगाओ पूरी तरीके से स्थायी नौकरी का जरूरत खत्म कर दिया। अब स्थायी नौकरी कहीं भी मिलेगा नहीं। तो ये सारा करने के बाद भी युवाओं की चेतना में ये सवाल है ही नहीं, उसकी जिंदगी से जुड़ा सवाल। अभी भी वो अपनी नसीब किस्मत के नाम पर रो रहा है, बाबाओं के पीछे दौड़ रहा है, मंदिरों में घूम रहा है नौकरी के लिए। नौकरी सरकार ने खत्म कर दी है, नौकरी नहीं मिलेगी। इस सरकार ने कैसे खत्म किए रोजगार? रोजगार हैं, स्थायी रोजगार खत्म करने से जो कारखानों के अंदर जो रोजगार हैं, आज भी अगर एक कारखाने का उदाहरण ले लेंगे, उसमें अगर हजार बारह सौ मैन पावर लगता है तो उसमें रेगुलर आपको सौ दो सौ लोग मिलेंगे, एक हजार लोग आपको अस्थायी लोग मिलेंगे। तो एक हजार पद हैं, एक हजार स्थायी नौकरी होनी है, एक हजार वो रोजगार हैं। तो जो रोजगार है उनको अस्थायी करके वो रोजगार को कोई मतलब नहीं बचा। वो रोजगार जो है ना वो बिना रोजगार हो गया। उस रोजगार को इस तरीके से खत्म कर दिया। अब उस पर ये ट्रेनिंग, अप्रेंटिस, फिक्स टर्म वाले बच्चों को लगा रहे, एक साल, दो साल, तीन साल काम करा रहे, उसके बाद से उनको भगा दे रहे। तो जो रोजगार थे उनको इस तरीके से नष्ट किया इस मोदी की सरकार ने।
सरकारी विभागों में जो पद थे उनको खत्म किया, भर्ती नहीं किया। और जहाँ जरूरतें थी वहाँ आउटसोर्स कर्मचारी, थर्ड पार्टी कर्मचारियों को लगा करके वो काम करवा रहे हैं, स्थायी नौकरी नहीं दे रहे हैं। इसलिए जो जॉब थे उनको खत्म किया और बेरोजगारों की फौज पैदा की, नौकरी की सुरक्षा को खत्म किया, इनको गुलामी करने के लिए मजबूर कराया और कुल मिलाकर के एक सस्ता मैन पावर देसी विदेशी पूंजीपतियों को दिया, जिससे उनका लाखों हजारों करोड़ रुपए का मुनाफा जनरेट हुआ। और ये पैसा लूट करके देसी विदेशी कंपनियाँ देसी विदेशी देशों में, दूसरे देशों में ले जाके कारखाने लगा रहे। हमारे देश का पूंजीपति बड़ी संख्या में पैसे को लूट करके दुनिया के दूसरे देशों में जाके निवेश कर रहा, वहाँ जाके पैसे लगा रहा। आम जनता से धन का निष्कासन हो रहा है। ये पैसा जो कर्मचारियों के रूप में बाजार में जाता है, व्यापारियों के पास जाता है, सबसे पैसा छीन करके पूंजीपतियों की जेब में डाला गया। आज पूंजीपति मालामाल हो रहे हैं। इसलिए बेतहाशा असमानता बढ़ गई है। असमानता के आंकड़े बिल्कुल भयावह हैं। एक तरफा असमानता है। खरबपति बढ़ रहे हैं, हर साल कई खरब नए नए खरबपति पैदा हो रहे हैं। और जो पूंजीपति है उनकी संपत्ति अनाप शनाप बढ़ रही है, लूट मची हुई है। तो ये है नरेंद्र मोदी सरकार का पिछले दस साल का करेक्टर। इसको यदि ये बात आपको समझ में आ जाए तो अच्छी बात है, युवाओं को समझ में आ जाए तो अच्छी बात है, और नहीं समझ में आएगी तो और बुरी दुर्दशा होनी है। अगले पांच साल में श्रम कानूनों को सहायता लागू होंगी, जिनके अंदर सब तरीके से बिल्कुल ऐसा हो गया कि जैसे गांव में पकड़ के लाते हैं, लगाते हैं और जब छोड़ना है छोड़ देते हैं। पूरी तरीके से, पूरी तरीके से आपके श्रम कानून, हक अधिकार पूरी तरीके से शून्य हो जाएंगे। उल्टा आपको नेताओं को, कर्मचारियों ने कुछ उपद्रव किया या कुछ मांग करी, कुछ हड़ताल करी तो उनको जेल में भी डाला जाएगा। इस तरीके के प्रावधान लेकर के मोदी साहब आ गए हैं और ये कानून पारित हो चुके हैं और किसी भी दिन लागू कर सकते हैं। तो ये सारी चीजों को साथ ही ध्यान रखना। युवाओं का जो भविष्य है, आज सरकार ने पूरी तरीके से अस्थिर कर दिया है, पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया है। आने वाले समय में आप खुद ही मेरे को बताइए कि आठ से दस हजार रुपए जो है लोगों को मिल रहे हैं नौकरी में, और जो डिग्री डिप्लोमा वाले बच्चे हैं उनको दस बारह हजार से लेके बीस हजार तक, बहुत बोल लो पच्चीस हजार तक, इसके आगे कोई पैसा नहीं मिल रहा है। तो इतने पैसे में क्या आपका जीवन निकल सकता है? क्या आपको दो तीन साल बाद नौकरी कराने के बाद जब वो भगा देगा फिर कहां जाओगे? तो इस तरीके की परिस्थिति हमारे देश के सामने है, इस तरीके की परिस्थिति युवाओं के सामने है, जिसको हमको अच्छी तरीके से समझने की जरूरत है। शिक्षा के बारे में क्या किया इन्होंने?
इतना महँगा कर दिया कि आम आदमी का बच्चा पढ़ नहीं सकता। हमने एक वीडियो में समझाया कि मनु स्मृति कैसे लागू की। शूद्रों को पढ़ने का अधिकार नहीं था मनु स्मृति में। तो यहाँ इन्होंने महँगाई से इतना महँगा कर दिया शिक्षा और आम आदमी को आमदनी को घटा दिया, तो आम आदमी अपने बच्चों को पढ़ा नहीं सकता। इतना पैसा लग रहा है कि उतना पैसा वो भर नहीं सकता। जब पैसा नहीं भर सकता तो क्या करेगा? घर पे बिठाएगा, काम पे लगाएगा, पढ़ नहीं पाएगा। इस तरीके से हाथ पैर काट रहे हैं। शिक्षित नहीं होने देना है गरीबों के बच्चों को, ताकि ये मजदूरी करने को तैयार रहें, आपकी गुलामी करने के लिए तैयार रहें। इसलिए साथियों, इस बात को समझना है, जिस तरीके से ये हाथ काट सकते हैं, जिस तरीके से आपको आर्थिक रूप से कमजोर कर सकते हैं, जिस तरीके से आपको मजबूर कर सकते हैं, जिस तरीके से आपकी मानसिकता को एक गुलाम के रूप में आपको तैयार कर सकते हैं, उस तरीके से तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं। खेती का जो हालत है क्या है? खेती को योजनाबद्ध तरीके से घाटे का सौदा बना रहे, योजनाबद्ध तरीके से खेती को बर्बाद कर रहे हैं। और खेती बर्बाद हो रही तो बड़ी संख्या में जो छोटा किसान है उसका मजबूरी है, वो युवा शहरों की तरफ पलायन कर रहे हैं। शहरों में आकर के उनका बेतहाशा शोषण हो रहा, उनका दुर्दशा हो रहा है। तो एक पूरा एक कड़ी है जिसको देखोगे आप, और एक कड़ी योजनाबद्ध रूप से चल रही है। इसलिए सरकार ने ग्रामीण क्षेत्र में जो रोजगार पैदा करने का काम करना चाहिए उसको पूरी तरीके से बंद कर दिया, ताकि ग्रामीण क्षेत्र में रोजगार पैदा ना हो, ग्रामीण मजबूर होकर के शहरों की तरफ पलायन करें। खेती फायदे का सौदा ना हो जाए, इसलिए एमएसपी नहीं लेके आ रहे हो, क्योंकि हर फसल का यदि एमएसपी हो जाएगा तो कम से कम किसान जो डूब जाता है एकदम, वो डूबने से तो बच जाएगा। इसलिए वो एमएसपी लेके नहीं आ रहे। आज की तारीख में जो फल हैं, सब्जियाँ हैं, उनका हालत तो ये दूध है जिससे आम आदमी गाँव में जिंदा रहता है, उस सबका इतना बुरा हालत है कि उसमें लागत निकालना मुश्किल हो जाती है। लहसुन प्याज दो रुपये पांच किलो बिकता है और वही लहसुन बाद में कंपनियाँ और दलाल दो सौ रुपये चार सौ रुपये किलो बेचते हैं। किसान को कोई फायदा नहीं मिलता है। तो इस बात को समझना है, किसान को और किसानी को चौपट करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि देसी विदेशी कंपनियों को इस किसानी को उनके हवाले कर सकें।
उस पर किसानी वाले वीडियो पर हम विस्तार से, इसलिए किसानी को भी बर्बाद कर रहे हैं, वहाँ की युवा पीढ़ी बर्बाद हो रही है। व्यापार में एफडीआई लाने के बाद से देशी विदेशी कंपनियाँ गई, फुटकर व्यापार पूरी तरीके से प्रभावित है। कुछ ही व्यापारी हैं जिनकी दुकानें चल रही हैं। बड़ा स्कोप था फुटकर व्यापार में, बहुत सारे रोजगार उत्पन्न होने की संभावना थी। सबसे बड़ा रोजगार जो है देता फुटकर व्यापार देता है। बड़े बड़े शहरों के आजू बाजू जहाँ बड़े बड़े मॉल्स हैं, ऑनलाइन जहाँ आवाजाही होती है, ऑनलाइन नेटवर्क है, उस पूरे एरिया में फुटकर व्यापार का हालत खराब है। अभी भी दूर दराज ग्रामीण इलाकों में जहाँ बाजार थोड़े बचे हुए हैं, वहाँ अभी भी मार्केट फुटकर व्यापार से चल रहा है। बाकी अभी इनका टारगेट है कि पूरे क्षेत्र क्षेत्र में सारी कंपनियाँ जाने वाली हैं। तो ये देखना है इस बात को कि जो व्यापार का स्ट्रक्चर था उसको कॉर्पोरेट्स कंपनियाँ उस पर कब्जा कर रही हैं, भारी मुनाफा कमा रही हैं। इस तरीके से अब देखेंगे सरकार की दिशा आम जनता के हित में कहीं नहीं है, युवा के हित में किसी भी सेक्टर में नहीं है, किसी भी सेक्टर में जाके देख लीजिए। ये नीतिगत प्रॉब्लम है जिसको समझने की जरूरत है। वो आज चुनाव हो रहे हैं, ऐसे समय में हमको इन सवालों को पूछने की जरूरत है। और ये षड्यंत्र है कि सरकार, स्वयं प्रधानमंत्री, पूरी मीडिया इनके कब्जे में है, कहीं भी आपको जिंदगी के जुड़े सवाल पर चर्चा नहीं मिलेगा। ऐसे सवालों पर बात करेंगे जिनका आर्थिक सवाल नहीं है, जिनसे नौजवानों का, युवाओं का जिंदगी में कोई परिवर्तन नहीं होता है, ऐसे सवालों पर बहस करवाएँगे, ऐसे सवालों पर वोट करवाएँगे, धार्मिक झगड़े कराएँगे, हिंदू मुसलमान कराएँगे, ताकि आप इन असल सवालों की चर्चा ना कर सको। तो ये षड्यंत्र है साथियों जो ये सरकार कर रही है, नरेंद्र मोदी साहब कर रहे हैं देश के खिलाफ, जिनको हमारे देश की जनता को समझने का जरूरत है। अब आप वोट किसको देना मैंने आपके ऊपर छोड़ा, मगर इन सारी चीजों को समझना है। यदि हम सारी चीजों को समझ के नहीं रोक पाएँगे तो मान के चलिए कि हमारा खुद का जिंदगी तो बर्बाद है, हमारे आने वाली नस्ल, फसल और युवा पीढ़ी सबका जिंदगी बर्बाद होगा, ये बिल्कुल सुनिश्चित है। कोई नहीं बचेगा, कोई नहीं बचेगा, ये बिल्कुल सुनिश्चित है। जिस दिशा में ये सरकार चल रही है, पागल हाथी की तरह चल रहे हैं, इस हाथी को रोकना बहुत जरूरी है और इस हाथी को युवा ही रोक सकता है, वोट की ताकत से और आंदोलन की ताकत से।
दोनों ही मैदान हमारे लिए खाली है। तो विचार कीजिए, काफ़ी बातें मैंने युवाओं को के संदर्भ में रखी हैं। इन पूरे नीतिगत सवालों को दिमाग में रख के अपने आप से सवाल कीजिए, सरकार से सवाल कीजिए, अपने दोस्तों से सवाल कीजिए, अपने साथियों से सवाल कीजिए, और फिर सवाल का जो जवाब आए, फिर जो आपका दिमाग करे कि आपको किसको वोट करना है, आप उसको वोट कीजिए। ये मैंने आप पर छोड़ा है। धन्यवाद युवा साथियों, मुझे युवाओं से बहुत उम्मीद है। मुझे और हर बदलाव युवा ही करता है। जब भी इस अराजकता का बदलाव करेगा, युवा ही करेगा। युवा जब तक ये जो लूट मची हुई है देश के अंदर, ये लूट को रोकने का ताकत केवल युवाओं के अंदर है। युवाओं का जागरूक होना बहुत ही जरूरी है। जब युवा जागरूक होगा तभी ये सारी परिस्थिति बदलेगी। तो इस उम्मीद के साथ कि हमारी इस बात को सुन के आपकी चेतना में, समझ में कुछ ना कुछ परिवर्तन तो आएगा। अब हम अपनी बात को खत्म कर रहे हैं। साथियों, आपसे निवेदन है कि सीरीज के जितने भी वीडियो हमने बनाए हैं, क्योंकि हमने वैचारिक चीज़ों को कवर किया है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सारे वैचारिक क्षेत्रों को कवर किया, हमने सावरकर और गोलवलकर के विचारों को कवर किया है। एक बार सारे वीडियो सुने आप, सारी पॉलिटिक्स, पूरी राजनीति की दिशा को आप समझ जाएंगे। दूसरा निवेदन है कि हमने छह किताबें लिखी हैं, पब्लिश हो चुकी हैं हमारी, उनको पढ़ें आप। पहली किताब का नाम है राजनीति, दूसरी का किताब का नाम है राज करने की नीति, तीसरी किताब का नाम है विचारधाराएं, चौथी किताब का नाम है संगठन आत्मालोचनात्मक सिद्धांत, पांचवी किताब का नाम है वैचारिक एकता का आधार, छठवीं किताब का नाम है बहुजन और वामपंथ, सातवीं किताब और आठवीं किताब बहुत जल्द आने वाली है। ये दोनों किताबों का नाम है ट्रेड यूनियन आंदोलन इतिहास और चुनौतियां, कृषि और किसान इतिहास और चुनौतियां, क्रांतिकारी आंदोलन पर भी किताब आएगी। जब तक हम जीवित रहेंगे किताबें भी लिखेंगे और वैचारिक वीडियो भी बनाएंगे, ताकि हमारे साथी, हमारे युवा जागरूक हो सकें और एक सही दिशा में देश के निर्माण में सहयोग कर सकें। आप सहयोग करेंगे, इसी आशा उम्मीद के साथ मैं अपनी बात खत्म करता हूं। Thank you साथी, धन्यवाद, थैंक्स. मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स.